की तरफ जुड़े होती है और मेड़क का बॉटनिकल नेम इसी लिए राना टीग्रीन है जो आकास में उड़ते हैं अनेक प्रकार की पच्छियों की बेउस्ता है अब यहाँ दो प्रकार के वो प्राणी है एक है स्वापोसी और दूसरा है परपोसी गाई इतनी बड़ी है लेकिन वो प्रपोसी है मक्षर बहुत छोटा है लेकिन वो अस्वापोसी है अब जीव जीवास में जायंते की परक्रिया है की परक्रती में अगर बक्री आई है तो उसने पेड के पत्तों को खाया है और बक्री को खाते हैं ना मानव रिसाइकल शिष्टू पंखा बहुत तेज हवा दे रहा है पंखा नहीं हवा देता लेता है प्रकृती की हवा को रिसाइकल करता है यही ब्रह्म हो जाते हैं वे स्वामे जी कथा कर रहे हैं तो आपकी द्रिष्टी में स्वामे जी कथा कर रहे हैं लेकिन वास्त्यक में कथा तो को यह और ही कर रहा है ना मैं नहीं जान सकता कि जितनी इस्टमना आप देख रहे हो एक से डेड़ घंटे से उपर नीद नहीं है वो भोजन भी नहीं है नोकरी बड़ी कर रही है मेरी अठारा घंटे के लिए तो एक आखे नहीं देखती है आखों के पीछे एक द्रग सकती है कान नहीं सुनते हैं इनके पीछे एक घ्राण सकती है इन्हें हमें जानना चाहिए परपोसी और स्वापोसी परपोसीयों का दाई तो स्वापोसीयों पे दिया गया परमार्त अगर आप स्वयम खा सकते हैं इस पर एक भगवान ने एक दिन देवताओं और राक्षसों का संबाद बुलाया कहां बहीं चलो देखते हैं आप में कितना विबेक है जवारी बाबा कहने लगे आपकी थाली में भोजन है आप लोगों को भोजन करना है लेकिन आपके हाथ में एक ऐसी पट्टी बांधी जाएगी हाथ मुड़ेगा नहीं अब भोजन करने के लिए तो राक्षस जल्दी भगते हैं ना कि खान पान और दान में सदा रहे अगुवान राक्षस बेट गे उनका विवेक सुनने हैं आगल बगल में पंक्ती में बेट गे इसने उठाया निवाला तो मुमेत वाया नहीं पडोसी के गाल पे तड़ पडोसी ने उठाया तो दूसरी के गाल में तड़ इस तरीके से प्रथम पंक्ती से लेकर अंतिम पंक्ती तब सब भी रिवस हो गया बोजन कहां करेंगा आपका हां तो बदा हुए ना विवेक नहीं है ना आपका यह उठाकर के पडोसी के गाल पे बोजन एक तरफ रहे गया बात ही बात दोर हो गया अब देवताओं का नंबर आया तो देवता अपना आमने सामने वेठके उनके मन में भाव आया मैं भोजन खुद ही तो नहीं कर सकता वदे हाथों से अगर मैंने ये भोजन अपने भाई को करा दिया तो सर्म आएगी मुझे भी करा देगा ये भाव जग जाए तो कथा कानन देगा स्वयम खाएंगे तो नहीं है न इसलिए वेदों ने कहा कि अगर आप भोजन करते हो बिना ठाकुर जी को चढ़ाए तो भोग है और अगर वो नहीं करोगे तो प्रसाद कैसे बनेगा सामने वाले को खिलाओ तो आपको खिला देगा अब हम आदिमानों हैं शेखावत जी प्रकृति ने आपको सब कुछ दिया है आपको साध करना नहीं आता है बन प्राणियों को रहने के लिए जंगले प्रकृतिक ब्यवस्ता है आज बड़े-बड़े रिसेट सेंटर खुले हैं उनको बोलो ना यह मुसम्मी के अंदर अस तुमारा बाब डालता है क्या डालो पताओ ना कहां से आता है केले की मिठास कोन डालता है प्रकृति जिस चीज को आज हम थोड़ा सा सीख रहे हैं हमारे रिशियों ने पांच हजार चार सो सत्तर साल पहले करके दिखाया है उस समय गर्भवती महिला बाहर ना आए हमने नहीं स्विकार किया लेकिन आज हमारे डॉक्टर साब कहते हैं कि अगर महिला गर्भवती है तो जहां राइट का अली फ्लिक्सन होता है वहां ना जाए गर्भ व्यवस्थित नहीं रहेगा बच्चे को छती हो जाएगी जैसे वेल्डिंग मसीन चलती है तो वहां नहीं जाने देंगे एक सरे मसीन की लाइट के फ्लिक्स के पास नहीं जाने देंगे यह चोटा सा रिफ्लेक्सन है आपने इसे एक्सेप्ट कर लिया लेकिन जो पूरी प्रकृति को प्रकास दे रहा है उसका रिफ्लेक्सन हम में लोगों के साथ साथ साइन्टिफिक होना पड़ेगा अब हमारे बच्चों को रिजन समझाना पड़ेगा नहीं तो राधे राधे और धन बाटले आधे आधे में सनातन की और नहीं आएंगे सुन्दर ब्रिक्च है शुन्दर फल है प्रकृति में आप देखिए सरद रितू ग्रिश्म रितू वर्सा रितू हर रितियों के आधार से फल आपको प्रकृति ने दिया है तन और मन की अगनी भोजन से होती है प्रकृतिक व्यवस्था से वहीं से इस्तिरी की उत्पत्ती होती है तुष्ये तन की सांती होती है उदर अगनी सांती होती है आपके भोजन से अब निर्भरे आप भोजन कैसा करते हैं, तो नोट कर ले ना, ब्राह्मा महुर्थ का भोजन हमेशा है ना, बास्साई होना चिया है, सुबेरे के समय, आप कुछ भी भोजन करो, काजु, वादाम, पिस्ता, जो भी राम जी ने दिया हूँ, हमारे जैसे को तो पानी भी कही बार नहीं मिलता, यहां तो बच्चे देते नहीं, तो कभी दो दाने मुम फली पे भी गुजारना पड़ता, कभी वो भी नहीं, हमारे तिवारी जी बैठे है, साक्षी, एक बार हमारे हाँ कारिकरम चल रहा था, गुरु पूर्णिमा का, यह हमारे सिस्स्यों ने समझा, गुरु जी, ऐसे, और बाकी सिस्स्यों ने समझा, हर-हर महादेव, पूछ भी है, हमारे ऐसे चले हैं, यह सम, अब मेरा कैसा, जब गुरु पूर्णिमा का कारिकरम होता, तो नीद ही नहीं रहती है, अनुष्ठानों में, सुबह तीन बजे हवनकुंड से उठना, फिर सबसती पाठ करना, लोगों से मिलना, फिर रात को भागवत कथा करना, और आप कहां जो यह आरवेद की सेवा है, मेरे हां रुष्ट चलू रहती है, रात दिन का जंद है हो, क्योंकि उनको विचारों के पता, बाबा कर या मर, पहले मेरा भला कर, इस्ती दूर से आये बाबा, अरे बाबा कितना मैनेद कर रहा है, सुबह से, मैं भी बही किसी मा का बच्चा हम भाई, कालिकरम संपन दीप जबरदस्ट, डेड़ सो लोगों का भोजन हो गया, गुरु जी के नाम पे कुछ भी नहीं, डेड़ बजय उठे, गुरु जी का भोजन, बले है नहीं, बले गुरु जी का चाय, बले दूद भी नहीं, पुछो, समक्ष बैठे हुए लोग है, तो फिर अब वहां पर तो ह आम ने यही कहदा हर इक्षा बल्वान, उसने कहा कि अभी थोड़े एक जिन और कर, क्योंकि आज नौमी है, और सिदिदात्री की रात है, अगर आज मैं भोजन कर लेता, तो सिद्धिया नहीं फलित होती, इसलिए त्याग से ही सब कुछ मिलता है, जो दो सो लोगों का भो करवा लेगी, आपके भोग, आपके भाग, आपके संचित कर्म, आपके प्रारब्द, वो यस ही आप जिसके काम करवा लेते हैं हम दुखी इसलिए होते हैं, क्योंकि हम समझते हैं यह हम कर रहे हैं, नहीं, नहीं, आप कुछ नहीं कर रहे हैं लाइफ इस रेली ड्रामा ये पहले से ही निर्धारी थे आपको कितनी दूर चलना है स्रिष्टी की व्यवस्ता की जा रही है चिंता होती है ना मेरा बच्चा भूखा है आप भी सोचते मेरी खेती पड़ी है उसमें फसल नहीं लगेगा मेरी बच्चिये से परमात्मा को भी थोड़ी सिचिंता होने लगी है कि अब हलाहल हो गया है प्रले हो गया है स्रिष्टी का निर्मान करना चाहिए जा ग्रिहे पर्शम रूपम भगवानम महा दभिह सम्पूतम खोड़स कलमा दो लोकजी स्रीचया नस्यां बच सयनस्यां योग निद्राम भितन्वतह नभी हिजयां बुजा दासी सुहां बिश्वत्रिजदा निर्मान करना चाहिए सुत जी कहने लगे देवरिशी नारत जाग्रिहे पर्शम रूपम स्रिष्टी के आदि में परमात्मा स्रीहरी की एक्षा हुई आवत्तार की तो आप ध्यान लेंगे कि जितने आवतार हुई है सब में कुछ कलाएं कमी रहे लेकिन भगवान कृष्ट में सोला कलाएं और यह हमारे विप्रबंधु वैठे हैं भूदेव इने भी ज्यान है कि कोजागरी पूर्णिमा के दिन चंद्रमा भी सोला कलाओं से पूर्ण होता है भगवान की सोला कलाओं का व्याख्यान किया गया पंच भूद शरीर दस इंद्रियां और एक मन्त इसलिए लोगों ने कहा है कि प्रकृति में हर व्यक्ति रा में और कृष्ण है साधन परमात्मा ने सब को दिया है साध्य करना हर कोई कोई जानता है हर कोई नहीं कर सकते जिस तरीके से पैर में अगर सिंदूर लगाए तो महावर माथे पे लगाए तो तिलक और मांग में लगाए तो सुहाग सिंदूर वही है जिस तरीके से आप रावण की बात करते हो तो जहां तक गुदंतिया है छेपक है रावण का साब्दिक अर्थ होता है माराज पापों का प्रायश्चित करके रोने वाला इसका नाम रावण कपड़ा पहले इन्हें दसकंधर, दसानन और दसग्रीव के नाम से जाना जाता है एक बार दसो दिसाओं पर विजे पाने के बाद लंकेश कैलाज पर पहोंचा आदमी कहता ना मैं बड़ा मैं बड़ा बहुत बारी बाबा तो वो दसाओं कि सेस कहें कि मैं बड़ा सेस कहें कि मैं बड़ा लियो धर्ती फन पे उठाए सेसनाग जी कहने लगे मैं बड़ा हूं क्योंकि मैंने प्रित्वी को अपने फन पे उठाया तो महेंस कहें कि मैं बड़ा लियो सेस गले लपता है संकर कहते हैं मैं बढ़ा हूँ क्योंकि मेरे गले में सेस नाग है और रावन कहे कि मैं बढ़ा लियो कैलास तो ना सेस बढ़े ना महेस बढ़े ना रावन बढ़ा बाली कहता है मैं बढ़ा हूँ बाली कहें कि मैं बढ़ा लियो रावन काख दबाए छे महीने अंदर रखा दर्शन कि दस्मंडों में गुरसाला का जब दीपा धार बनाया था तो दया अगरी बाली को थी तब जाकर तमें छुड़ाया था राम कहते हैं मैं बढ़ा हूँ तो कि मैंने रावन को मारा लेकिन एक बार को सिल्या ने पूछा था आवध में आने के बाल मेरे लाल तुमने रावन को मार दिया बिनम्रभाव से मेरे ठाकुर ने मेरे राम ने मर्यादा पुर्शृत्तम स्री राम ने कहा अरे माँ, चारो वेदों के ग्याता, आज पुराणों के ग्यानी मरमग्य, बारा कलाओं से नहीं, चौदा कलाओं से परिकुर्ण रावन में बारा थी, रावन में चौदा थी, उत्तम कुल के ब्रामण, को मा, मैंने नहीं मारा, रावन के मैंने रावन को मार दिया, इसलिए कभी मैं नहीं करना, अहां में को दूतियनास्ति भूतों चेंगोई चेंगोई चेंगोई, कोच गया, नंदी से प्रश्ण किया, यहां कौन रहता है, नंदी स्वर ने कहा यहां देवा धी देव महें स्वर रहते हैं, दसकंदर ने कहा रहे, जिसको अतिथी परायनता का ज्ञान नहीं है, आओ बेठों, पीओ पाने, तीन वस्तु मोलना ने, वो साधारन मानों नहीं हो सकता, यह देवा धी देव कैसे हो गए, पढ़ना आप रामचरित मानश में नंदी स्वर और दसकंदर का संबाद, बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, नंदी ने कहा रहे मूर्ख, अगर संत के अपने बड़े के पास जाना है, तो महले मान त्याग दे, अगर तुम मान दोगे, तो ही तुम्हे सम्मान मिलेगा, अगर तुम किसी का मान नहीं करोगे, तो तुम्हे सम्मान कदापी नहीं करोगे, तर्क होने लगा आपके पास क्या है मेरे पास क्या है बोले दसकंधर आपके पास सब कुछ है ब्यंग भासा बोला दसकंधर ने तिवारी जी कहने लगा अगर तुम्हारे स्यू में इतनी सक्ती है तो बंदर जैसा मुख क्यों दे दिया ऐसा ब्यांग भासा गोला नंदी ने कहा मेरे प्रभू मुझे कामदेव से विसुंदर शुरूप दे रहते लेकिन वो मुझे सुईकार नहीं जहां मेरे कारण मेरे स्वामी की समानता खो जाए और मेरे स्वामी ने मुझे जो जगहदी कोई नहीं दे सकता सुनो महाकाली क्रोध में प्रितिवी पर तांडव कर रही थी एक हाथ में खप पर दूसरे में खड़ग लोगों का रख्ट पी रही थी सिर काट रही थी उस हालात में मैंने अपने चारों पैरों के मद्ध में सिव को रखा और यूद किया सिव के प्राण बचाने की कोशिस की जो मेरा दाईद पता जो मेरा धर्म था लेकिन छोटे से ही त्याग के लिए सिव जी ने मुझे क्या दिया सिव जी ने मेरे ये कह दिया कि ए नंदी तुने अपने प्राणों का भै ना करके मेरे लिए त्याग किया है, परिट्याग किया है, मृत्यूख से बैमुक्त होकर युद्ध किया है, तो जहाँ आज से मेरे हर मंदिर पे नंदीश्वर की पूजा पहले होगी, और शिव की पूजा बाद में होगी, ऐसे उन्होंने मुझे पुजवा दिया ये काम संत या भगवन्त ही कर से और यहां तक प्रमाण है, कि अगर सिव से कुछ कहना है, सिव तक संदेशा देना है, तो नंदी के कान में कहना पड़ता है और अनेक प्रकार परिक्षाएं लिए हैं, आप कथाएं चलेंगी, सुनेंगे राम को ब्रह्मा दोस लग गया था, पता हैं, ब्रह्मा दोस लग गया था जद्या में